Hello Friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel sahosoft solutions पर और आप देख रहे हैं हमारा Angular 10 का full tutorial सीरीज।
तो जैसा कि पिछले वीडियो हमने मॉड्यूल्स के बारे में देखा कि मॉड्यूल्स का क्या कंसेप्ट होता है, हम कितने मॉड्यूल क्रिएट कर सकते हैं एक एप्लीकेशन के अंदर और फीचर्स मॉड्यूल क्या होता है, हमने मॉड्यूल्स का एग्जाम्पल करके भी देखा। तो दोस्तों आज जो वीडियो लेकर आए हैं उसमें हम ये देखेंगे कि decorators क्या होता है, decorators का क्या कंसेप्ट होता है, कितने टाइप का decorators होता है, उसका एग्जाम्पल करके विथ प्रैक्टिकल हम देखेंगे इस वीडियो Tutorial में decorators के बारे में। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप इसको अच्छे से देखें कि डेकोरेटर का कंसेप्ट क्या होता है, कितने टाइप का होता है, कौन-कौन सा कॉमन डेकोरेटर होता है, उसका एग्जाम्पल कैसे करते हैं, उसको कैसे यूज करते हैं एंगुलर के अंदर, प्रैक्टिकल करके हम इस वीडियो Tutorial में देखेंगे।
इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल की आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि मैं जैसे ही कोई नया वीडियो डालूं तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिले और आप हमेशा अपडेटेड रहें।
दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो Tutorial को। दोस्तों decorators are a feature of TypeScript and are implemented as functions. दोस्तों कि जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने दिखाया था कि एनजी मॉड्यूल डेकोरेटर मीन्स कि एनजी मॉड्यूल डेकोरेटर जिसमें एट रेट लगा हुआ था तो उसको हम डेकोरेटर बोलते हैं। जैसा कि मैंने बताया था कि प्रीफिक्स में सिंबल रहता है एट रेट का, उसको हम डेकोरेटर बोलते हैं। तो एक बार मैं प्रोजेक्ट में दिखाता हूं, उसके बाद आगे एक्सप्लेन करता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने बताया था एनजी मॉड्यूल डेकोरेटर के बारे में। तो देखिए यहाँ पर एट रेट लगा हुआ है और यहाँ पर ये ब्रैकेट लगा हुआ है। तो ये ब्रैकेट लगा हुआ है तो मीन्स कि जहां पर ये ब्रैकेट लगा होता है तो आपको पता ही है कि फंक्शन होता है। तो दोस्तों और एट रेट जहां लगा होता है उसको हम डेकोरेटर बोलते हैं, राइट। तो यहाँ पर आपका थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर होगा कि मैं किस डेकोरेटर के बारे में बात कर रहा हूँ। वीडियो में आपने ये देखा था, राइट। तो आगे इसको एक्सप्लेन करते हैं कि डेकोरेटर होता क्या है और कौन-कौन से कॉमन डेकोरेटर होते हैं और कितने टाइप का डेकोरेटर होता है। तो दोस्तों वही है कि डेकोरेटर क्या है, एक टाइप स्क्रिप्ट का फीचर है और इसको हम एज ए फंक्शन इंप्लीमेंट करते हैं, right, as a function implemented होता है। दोस्तों name of the decorator start with at rate symbol और following with brackets and arguments, right. Means कि फंक्शन का तो मतलब ही होता है दोस्तों कि ब्रैकेट लगा रहता है लास्ट में और इसमें कुछ एग्रीमेंट भी पास कर सकते हैं। दोस्तों decorator are simply function that return function. Decorator means कि डेकोरेटर एक फंक्शन है और रिटर्न फंक्शन करता है। This function supply meta data. दोस्तों आप यहाँ पर नोटिस करना कि this function supply meta data to Angular about a particular class, property, value and method. Means कि दोस्तों ये फंक्शन एक मेटा डेटा प्रोवाइड करता है, पास करता है, सप्लाई करता है एंगुलर को, जिसमें किसके बारे में, क्लास, प्रॉपर्टी, वैल्यू और मेथड के बारे में। तो दोस्तों decorator invoked at run time means कि दोस्तों डेकोरेटर जो होता है रन टाइम इन्वोक्ड हो जाता है, जैसे ही एप्लीकेशन रन करता है तो उस टाइम ये इन्वोक हो जाता है। अभी एग्जांपल मैं दिखाऊंगा अभी आगे प्रोजेक्ट के अंदर कैसे इसको हम देख सकते हैं कि रन टाइम हो रहा है, राइट। अगला है दोस्तों कि decorator allow you to execute functions, means कि डेकोरेटर आपको अलाउ करता है फंक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए। जैसे कि एग्जांपल है at rate component execute the component function imported from the Angular 7। Means कि दोस्तों एट रेट कंपोनेंट जो है एक डेकोरेटर है, वो फंक्शन को इंपोर्ट कहाँ से हम इंपोर्ट एग्जीक्यूट करते हैं फंक्शन को और कहाँ से इंपोर्ट करते हैं दोस्तों, एंगुलर के कोर लाइब्रेरी से, जो दिखाऊंगा आपको प्रोजेक्ट के अंदर। दोस्तों ये कुछ कॉमन डेकोरेटर्स हैं, जैसे कि at rate N G module to define module को डिफाइन करने के लिए एनजी मॉड्यूल डेकोरेटर यूज होता है। एट रेट कंपोनेंट तो क्या करता है, कंपोनेंट को डिफाइन करने के लिए हम यूज करते हैं। और एट द रेट इंजेक्टेबल ये सर्विस को डिफाइन करने के लिए होता है। अगला है दोस्तों इनपुट आउटपुट, ये प्रॉपर्टी को डिफाइन करने के लिए होता है ये डेकोरेटर, इसको भी हम एग्जांपल करके देखेंगे। लेकिन दोस्तों इस वीडियो में मैं इनपुट और आउटपुट के इंक्लूड करूंगा, क्योंकि इनपुट और आउटपुट जो है डेकोरेटर बहुत ही इंपॉर्टेंट डेकोरेटर रहता है। इसके थ्रू हम क्या करते हैं कि पेरेंट टू चाइल्ड और चाइल्ड टू पेरेंट कंपोनेंट में कम्युनिकेशन बिल्ड करते हैं। मीन्स कि जब भी हमें कोई कम्युनिकेट करना होता है parent component to child component और और child component to parent component, तो वहां पर हम इनपुट और आउटपुट डेकोरेटर को यूज करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा आपके लिए जिसमें आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है और अधिकांश जगह यूज होते हैं। आप प्रोजेक्ट पर काम करेंगे तो आपका यूज बहुत होगा ये, और इंटरव्यू में भी पूछा जाता है कि हम कैसे कम्युनिकेट करते हैं कि अपने पेरेंट कंपोनेंट से चाइल्ड कंपोनेंट से कैसे कम्युनिकेट करेंगे, अगर कोई हमारा डेटा चाइल्ड पर है तो पेरेंट पर कैसे ले जाएंगे, तो वहां पर ये कंसेप्ट यूज होता है। The dot send the and receive data from the DOM. दोस्तों आगे देखते हैं कितने टाइप का हमारे पास डेकोरेटर होता है। तो दोस्तों ये चार टाइप का होता है डेकोरेटर। एक होता है क्लास डेकोरेटर जिसे हम एट द रेट कंपोनेंट और एट रेट एनजी मॉड्यूल। दोस्तों ये दोनों कंपोनेंट दोनों डेकोरेटर है, क्लास टाइप का डेकोरेटर है, राइट। इसका भी एग्जांपल मैं दिखाऊंगा। प्रॉपर्टी डेकोरेटर में आता है इनपुट और आउटपुट डेकोरेटर, और मेथड डेकोरेटर में आता है दोस्तों कि ये क्या करता है कि क्लास के अंदर हम मेथड बनाने के लिए अलाउ करता है, जैसे कि होस्ट लिसनर एक अच्छा सा एग्जांपल, इसका भी एग्जांपल मैं दिखाऊंगा इस वीडियो में आपको कि होस्ट लिसनर कैसे यूज करते हैं, राइट, और होस्ट लिसनर का कंसेप्ट क्या होता है। अगला होता है दोस्तों पैरामीटर डेकोरेटर्स। तो दोस्तों पैरामीटर डेकोरेटर क्या होता है, कंस्ट्रक्टर के अंदर यूज करते हैं, जैसे कि एट रेट इंजेक्ट एक अच्छा सा एग्जांपल है इसका पैरामीटर डेकोरेटर का। और हर डेकोरेटर का आप एक अपना रोल होता है दोस्तों। तो चलिए हम एक एक करके सारे टाइप के डेकोरेटर का एग्जांपल करके देखते हैं इस वीडियो ट्यूटोरियल में, जिससे आपका कंसेप्ट अच्छे से क्लियर होगा, राइट।
दोस्तों ये प्रोजेक्ट है जिसमें हम देखेंगे कि डेकोरेटर क्या होता है, उसका एग्जांपल करके देखेंगे। हमारा जो हमने जिस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं, जिस पर हम एग्जांपल करते जा रहे हैं, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं कि app dot module dot T S file के अंदर at the rate N G module decorator है। इसके बारे में मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि ये ऑब्जेक्ट एक्सेप्ट करता है और इसमें कुछ एरेज होते हैं, डिक्लेरेशन होता है, इंपोर्ट होता है, प्रोवाइडर होता है और बूटस्ट्रैप होता है। तो दोस्तों ये भी हमने देखा था कि कोई भी कंपोनेंट क्रिएट करते थे तो हम डिक्लेरेशन के अंदर हम रखते हैं, और कोई मॉड्यूल क्रिएट करते हैं तो इंपोर्ट्स के अंदर रखते हैं, प्रोवाइडर्स के अंदर दो, दोस्तों हम सर्विस को रखते हैं, उसको भी हम रख के दिखाएंगे कि कैसे हम सर्विस को प्रोवाइडर्स के अंदर रखते हैं और उसको कैसे यूज करते हैं। बूटस्ट्रैप के अंदर हम उस कंपोनेंट को रखते हैं जहां से हमारा बूटिंग स्टार्ट होता है एप्लीकेशन का। तो दोस्तों ये तो एनजी मॉड्यूल डेकोरेटर है क्लास लेवल का। यहाँ पर आप देख सकते हैं एडेट लगा हुआ और यहाँ पर ये ब्रैकेट लगा हुआ है, तो ये एक डेकोरेटर है। और अगर हम जैसे ही जाते हैं app dot component dot T S file में, तो आप यहाँ पर देखेंगे एट द रेट कंपोनेंट और यहाँ भी ब्रैकेट लगा हुआ है। तो ये एक कंपोनेंट लेवल का मीन्स क्लास टाइप का डेकोरेटर है और कंपोनेंट लेवल का है। यहाँ पर हम कंपोनेंट को डिफाइन करते हैं इस डेकोरेटर से, और एनजी मॉड्यूल से हम मॉड्यूल को डिफाइन करते हैं, जैसा कि मैंने अभी बताया। ये दोनों क्लास टाइप का डेकोरेटर है। और ये कहाँ से इंपोर्ट करते हैं दोस्तों, एंगुलर के कोर लाइब्रेरी से। यहाँ पर देखिए कि कंपोनेंट को भी हम कोर लाइब्रेरी से इंपोर्ट कर रहे हैं, और जैसे ही मॉड्यूल में जाता हूँ यहाँ भी आप देख सकते हैं एनजी मॉड्यूल को भी हम एंगुलर के कोर लाइब्रेरी से इंपोर्ट कर रहे हैं। अब बात आती है दोस्तों कि हम इसमें क्या करते हैं कि इसको चेक करते हैं कि हम रन टाइम पर कैसे इन्वोक होता है, टाइम पर एग्जीक्यूट कर लेता है अपने आप को डेकोरेटर, राइट। तो जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं कि डेकोरेटर में ही यहाँ पर एक क्लास लगा हुआ है ऐप मॉड्यूल का, जो एक्सपोर्टेड है, एक्सपोर्ट क्लास है। यहाँ पर आप अगर जैसे ही मैं इस क्लास के अंदर दोस्तों कंस्ट्रक्टर लिखता हूँ, कंस्ट्रक्टर, और इस कंस्ट्रक्टर में दोस्तों जैसे ही हम यहाँ पर क्या करेंगे कि एक हम कंसोल डॉट लॉग, दोस्तों कि ये कंसोल जो कंसोल डॉट लॉग जो है फंक्शन क्या करता है कि हमारे कंसोल में जो चीज इसके अंदर लिखेंगे कंसोल में जाकर राइट कर देगा। तो इसमें हम दोस्तों क्या करते हैं कि कुछ लिख लेते हैं यहाँ पर कि hi this is module, right, ताकि पता चलेगा कि मॉड्यूल से ही आ रहा है, राइट। यहाँ पर हमने लिख लिया मॉड्यूल और यहाँ पर हम क्या करेंगे सेमीकोलन लगा लेंगे। इसी तरीके से हम app dot component dot T S file में जाएंगे, इसके अंदर भी क्लास है, इसके अंदर भी हम एक कंस्ट्रक्टर बना लेंगे, कंस्ट्रक्टर, और इसके अंदर भी हम क्या लिखेंगे कंसोल डॉट लॉग, और इसमें हम लिख लेंगे हाय दिस इज कंपोनेंट, राइट। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, सेमीकोलन लगा लें। और दोस्तों इसको हम क्या करेंगे, सेव करेंगे। इसके बाद हमारा सर्वर एक्टिवेट होगा। अगर आपका ऑटो सेव पर नहीं लगा है एप्लीकेशन तो आप एनजी सर्व लिखेंगे। अगर अभी स्टार्ट कर रहे हैं इस प्रोजेक्ट को तो, तो एनजी सर्व करते ही आपका सर्वर एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद हम जैसे ही ब्राउजर में जाएंगे दोस्तों तो आप देख सकते हैं कि आपका ब्राउजर में ये दिख रहा है डिफॉल्ट पेज। अब राइट क्लिक करके हम इंस्पेक्ट करेंगे, तो स्टेप देखते जाइए, राइट क्लिक कर इंस्पेक्ट करेंगे। उसके बाद हम कंसोल में जाएंगे तो देखिए यहाँ पर अपने आप जो हमने मैसेज दिया था मॉड्यूल में, यहाँ पर देखिए app dot module dot T S file से मैसेज आ रहा है दिस इज मॉड्यूल, और app dot component dot T S file से आ रहा है हमारा दिस इज कंपोनेंट. मीन्स कि ये रन टाइम पर अपने आप को एग्जीक्यूट कर लेता है डेकोरेटर। यहाँ पर ये चीजें क्लियर होता है, राइट। तो मीन्स कि हम यहाँ पर जो भी मैसेज दिया हमने वो हमारा कंसोल में दिख रहा है जैसे ही हमारा सर्वर एक्टिवेट होता है, एप्लीकेशन रन करता है। तो दोस्तों अगला होता है हमारा इनपुट आउटपुट डेकोरेटर, जो कि प्रॉपर्टी डेकोरेटर होता है। तो दोस्तों उसके लिए हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे सेपरेट, उसमें आपका अच्छे से कंसेप्ट क्लियर होगा। फिर भी मैं थोड़ा सा बताता हूं कि इसको यूज कैसे करते हैं। तो दोस्तों ये भी हम यहाँ पर जैसे ही क्या होता है क्लास के अंदर हमने क्या लिखा, यहाँ पर एट द रेट इनपुट इनपुट लिखा, और यहाँ पर इसको जैसे ही हम यहाँ पर लिखेंगे ये मीन्स कि डेकोरेटर है। और यहाँ पर जैसे ही फंक्शन लगाने के बाद दोस्तों क्या करेंगे यहाँ पर कि इनपुट को हमें कोर लाइब्रेरी से, जैसा कि पता है दोस्तों कि जो भी हमारा डेकोरेटर होता है उसके हमें इंपोर्ट करना होता है कोर लाइब्रेरी से। तो यहाँ पर हम लिखेंगे इनपुट, इनपुट राइट, यहाँ से इसको इंपोर्ट कर लेंगे। और उसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे दोस्तों, कोई स्ट्रिंग ले लेते हैं जिसको हम पास करना होगा। राइट, जैसे मान लो दोस्तों हमने इनपुट एग्जाम्पल टाइप का हमने कुछ ले लिया और उसको हमने एज ए स्ट्रिंग बना लिया, राइट, एक वेरिएबल ले लिया। और इसी को दोस्तों क्या करना होगा कि हमें पास करना होगा इस कंपोनेंट का जो सेलेक्टर है जहां पर यूज हो रहा है, इसके साथ हम पास करेंगे जिस कंपोनेंट पर भेजना होगा, जहां पर यूज करना होगा। करेंगे कि हम इसको जाएंगे, हम जहां पर यूज हो रहा है इंडेक्स डॉट एच टी एम पर यूज हो रहा है यहाँ पर, राइट, और इसके साथ हम इसको हम पास कर देंगे एज ए प्रॉपर्टी। तो यहाँ से अगर हम कॉपी करके दोस्तों इसको क्या करेंगे, इसको कॉपी करेंगे और यहाँ पर जाएंगे, इसके साथ इस एज ए प्रॉपर्टी यूज कर रहे हैं हम यहाँ पर, यहाँ पर, और इसमें हम पास कर देंगे इसके मेटा डेटा को, जो भी आपको यहाँ से पास करना होगा एनीथिंग। तो इस तरीके से हम इनपुट और आउटपुट को पास करते हैं। लेकिन ये इतना ही नहीं होता, बहुत ही बड़ा कंसेप्ट है। इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो लेकर आऊंगा आपके पास और उससे आपका कंसेप्ट क्लियर होगा कि इनपुट आउटपुट डेकोरेटर कैसे यूज करते हैं। मीन्स कि दोस्तों इनपुट आउटपुट क्या करता है कि हमारे प्रॉपर्टी को डेकोरेट करता है, राइट। तो दोस्तों इसको एज इट इज पहले जैसा कर लेते हैं, राइट, और यहाँ से इसको हटा लेते हैं और अगले एग्जाम्पल, अगले डेकोरेटर की तरफ चलते हैं। इसको ऐसे हमने सेव कर लिया तो दोस्तों अगला होता है हमारा मेथड डेकोरेटर। दोस्तों ये भी एक प्रकार का प्रॉपर्टी डेकोरेटर टाइप का होता है, बस इसको हम एज ए मेथड डेकोरेट करते हैं। मींस कि एंगुलर हमें अलाउ करता है मेथड डेकोरेटर को as a method decorator decorate करने के लिए। तो उसके लिए हम एक अच्छा सा एग्जांपल होता है दोस्तों हॉस्ट लिसनर। हॉस्ट लिसनर क्या करता है दोस्तों कि हॉस्ट के रिस्पॉन्स को लिसन करता है। इसकी हम इसमें क्या करते हैं कि जैसे ही रन कराते हैं तो ब्राउजर पर उस तरीके से हम कुछ ऐसा इवेंट फायर करते हैं कि यूजर कुछ भी करता है तो उस इवेंट को हम मीन्स के हॉस्ट को हम लिसन करते हैं। तो उसका एग्जांपल करके प्रैक्टिकल करके दिखाता हूं तो आपका कंसेप्ट थोड़ा सा क्लियर होगा यहाँ पर, राइट। यहाँ पर जैसे इसके लिए क्या करते हैं दोस्तों कि यहाँ पर हम लिखेंगे हॉस्ट, हॉस्ट लिसनर, ये एक प्रकार का डेकोरेटर है तो फंक्शन होगा। यहाँ पर दोस्तों हमने मान लो दोस्तों यहाँ पर हमने क्लिक के लिए बना रहे हैं, मीन्स कि दोस्तों की हॉस्ट जो कि यूजर होगा हमारे ब्राउजर पर अगर क्लिक करेगा तो उस पर हम इसको गेट करेंगे, अपना मैसेज शो करा सकते हैं। मीन्स कि हॉस्ट लिसनर क्या करता है दोस्तों, एक डेकोरेटर होता है हमारे यूजर के रिस्पॉन्स को मीन्स कि होस्ट को लिसन करता है, राइट। तो अब ये एग्जांपल करके देखते हैं इसमें। यहाँ पर हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर कॉमा और यहाँ पर हम एक इवेंट लेंगे, यहाँ पर इवेंट लेंगे हम। पर दोस्तों क्या करेंगे हम, सबसे पहले तो क्या करेंगे दोस्तों, होस्ट लिसनर को हमें इंपोर्ट करना होगा कोर लाइब्रेरी से। यहाँ पर हम क्या करेंगे कि होस्ट लिसनर को यहाँ पर देखिए आ रहा है, यहाँ पर इसको इंपोर्ट कर लेंगे। और उसके बाद दोस्तों क्या करेंगे कि हम एक मेथड बनाएंगे ऑन होस्ट क्लिक। इसमें हम क्या करेंगे दोस्तों कि इवेंट, इवेंट लेंगे, इवेंट टाइप का। इसमें दोस्तों हम क्या करेंगे कि एक अलर्ट ले लेते हैं कि जैसे इस पे यूजर क्लिक करेगा, क्लिक पे जैसे दोस्तों यहाँ पर हमने क्लिक लिया है तो क्लिक के जगह पर हम माउस ओवर, माउस ओवर या माउस लीव कुछ भी ले सकते हैं, राइट। हमने यहाँ पर अलर्ट लिया और अलर्ट के अंदर कुछ भी हम हेलो मान लो दोस्तों ले लिया हमने, यहाँ पर हमने सेमीकोलन लगा लिया। जैसे ही रन कराएंगे दोस्तों तो आपको दिखेगा इसका इफेक्ट ब्राउजर पर। तो दोस्तों यहाँ पर रन हो रहा है और उसके बाद जैसे हमारा सर्वर एक्टिवेट होगा, कंपाइल सक्सेसफुली बता रहा है। अब जाएंगे हम ब्राउजर पर, यहाँ पर इसको तो हम बंद कर लेते हैं, कंसोल के कंसोल की जरूरत नहीं है। देखिए दोस्तों जहां भी हम कहीं भी क्लिक करेंगे देखिए आ रहा है हेलो, मीन्स कि हमारे होस्ट को लिसन कर रहा है ये। अब कहीं भी क्लिक करेंगे ब्राउजर पर देखिए हेलो दिखा रहा है, राइट, कि क्लिक पर हम लगाया है, राइट। इसी तरीके से आप माउस ओवर पर भी लगा सकते हैं, माउस मूव पर भी लगा सकते हैं, तो ये आपका अलर्ट दिखा सकता है, वहां पर आप डेटा गेट कर सकते हैं। तो ये होता है हमारा मेथड डेकोरेटर।
तो दोस्तों अगला हमारा डेकोरेटर है पैरामीटर डेकोरेटर। मींस कि दोस्तों पैरामीटर डेकोरेटर से क्या होता है कि हम किसी भी क्लास के अंदर हम पैरामीटर को डेकोरेट करते हैं। दोस्तों पैरामीटर डेकोरेटर का एक अच्छा सा एग्जांपल है इंजेक्ट और इंजेक्टेबल। मींस कि इंजेक्ट और इंजेक्टेबल क्या करता है दोस्तों कि किसी भी प्रोवाइडर को हमारे एंगुलर के अंदर इंजेक्ट करता है, जो कि जो कि किसी भी जो प्रोवाइडर होता है उसको हम इंजेक्ट कर लेते हैं कंस्ट्रक्टर के अंदर, राइट। तो इसके लिए एक एग्जांपल करके देखते हैं। एज ए प्रोवाइडर में हम सर्विस बनाते हैं पहले और उस सर्विस को हम इंजेक्ट करेंगे कंस्ट्रक्टर के अंदर और उसका एग्जांपल करके देखेंगे। तो दोस्तों आपको पता ही है कि सर्विस बनाने के लिए जो हमारा कमांड होता है उसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर हम एक नया टर्मिनल ओपन कर लेते हैं इस प्लस पर क्लिक करके, राइट। और यहाँ पर हम लिखेंगे command N G G for generate और सर्विस, और यहाँ पर सर्विस का नेम ले लेंगे my service, right. Enter hit करेंगे। क्या करेगा दोस्तों कि हमारे लिए दो फाइल क्रिएट करेगा, एक तो हमारा होगा सर्विस डॉट टी एस और एक service dot specification dot T S. तो थोड़ा सा टाइम लगता है, हमारे लिए क्रिएट कर देगा एक सर्विस। अब देख सकते हैं कि क्रिएट हो चुका है दो फाइल यहाँ पर। यहाँ पर देखिए my service dot service dot specification dot T S और एक हमारा my service dot service dot T S, right. तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर आपको मिल जाएगा एट रेट इंजेक्टेबल, राइट। और यहाँ पर ये कोर लाइब्रेरी से डेकोरेटर इंजेक्ट हो रहा है। आप यहाँ देख सकते हैं कि इंजेक्टेबल डेकोरेटर यहाँ पर इंजेक्ट हो गया है, राइट। तो दोस्तों ये क्या करता है कि अब हम आपको इस दिखाते हैं कि इसको हम कंस्ट्रक्टर के अंदर इस सर्विस को हम इंजेक्ट करेंगे, राइट। तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं और चलते हैं app dot component dot T S file पर। इससे पहले मैं बता दूं दोस्तों कि आपको मैंने जैसे ही बताया था कि कोई भी सर्विस बनाते हैं अपने एंगुलर, एंगुलर के अंदर तो उसको हमें प्रोवाइडर के अंदर उसको डिक्लेयर करना होता है। तो हम यहाँ पर डिक्लेयर कर लेंगे app dot module dot T S file के अंदर, यहाँ पर हम डिक्लेयर कर लेंगे और इसको हम क्या करेंगे कि इंपोर्ट करना होगा हमें, यहाँ पर इंपोर्ट कर लेंगे ऊपर में। यहाँ पर देखिए इंपोर्ट हो गया सर्विस। हम कंपोनेंट डॉट टी एस फाइल में जाएंगे और इसके कंस्ट्रक्टर के अंदर हम इसको इंजेक्ट करेंगे। यहाँ पर लिखेंगे एट द रेट इंजेक्ट लिखेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर आई कैपिटल होगा, इंजेक्ट हमने लिया, राइट। और इसको हमें क्या करना होगा दोस्तों कि यहाँ पे हमें इंपोर्ट करना होगा कोर्स से। यहाँ पर आप देखिए इंजेक्ट को हमने इंपोर्ट कर लिया। और दोस्तों आपको पता ही है कि ये फंक्शन टाइप का होता है, जो भी डेकोरेटर होता है फंक्शन होता है, और इसमें हम सर्विस को पास कर लेंगे। मीन्स कि सर्विस को हमने इंपोर्ट कर ली, इंजेक्ट कर लिया यहाँ पर, और एक हम वेरिएबल बना लेते हैं इस सर्विस का। यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर नेमिंग कन्वेंशन में हम चेंज कर लेते हैं, यहाँ पर हम स्मॉल एम कर लेते हैं, राइट। और इसके लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पर अब हम एक कंसोल में इसको राइट करा लेते हैं इस सर्विस के वेरिएबल को, ताकि हमें पता चलेगा कि ये इंजेक्ट हो चुका है और इसका इफेक्ट हमें दिख रहा है, राइट। तो यहाँ पर लिखेंगे हम कंसोल dot log, right, और इसमें हम इसके वेरिएबल को पास कर लेंगे, राइट। इसको हम यहाँ पर पास कर लेंगे, यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग में ये हमें लॉग के अंदर राइट करेगा। और यहाँ पर क्या करना होगा दोस्तों कि हमें यहाँ पर इसको इंपोर्ट भी करना होगा इस पेज पर, राइट। तो इसके बाद एरर चला जाएगा। उसके बाद जैसे ही दोस्तों हम इसको सर्व करेंगे, राइट, इसको हम सेव करेंगे, उसके बाद इसको हम एनजी सर्व करेंगे एप्लीकेशन को, राइट, तब हमें क्या होगा कि हम ब्राउजर में देखेंगे इसका इफेक्ट, मींस कि हम सर्विस को भी यहाँ पर इंजेक्ट कर लिए और ये सर्विस को कंसोल में लॉग कर देगा, राइट कर देगा, राइट। तो दोस्तों यहाँ पर दिखा रहा है कि ये ऑलरेडी पोर्ट यूज हो रहा है क्योंकि हम इस एप्लीकेशन को पहले भी रन करा रहे थे, तो इसको हम पहले क्या कर लेते हैं, किल कर लेते हैं। कंट्रोल सी से हम क्या करते हैं, इसको किल करते हैं इसको, या फिर इसको हम डिलीट कर लेते हैं। अभी ये यहाँ पर हम इसको डिलीट कर लेते हैं, राइट। नया टर्मिनल ओपन कर लेते हैं, राइट, और यहाँ पर हम यहाँ पर एनजी सर्व लिखेंगे, राइट। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा सर्वर सर्वर एक्टिवेट हो चुका है, हम ब्राउजर में देखेंगे, राइट। और यहाँ पर आप कंसोल में जाएंगे, ब्राउजर में हमारा पेज दिख रहा है, आप कंसोल में जाएंगे और यहाँ पर कंसोल के अंदर आपको दिखेगा इसका सर्विस जो हमने कंसोल में लॉग करा रखा है। यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर माई सर्विस आ चुका है, मीन्स कि यहाँ पर जो भी इंफॉर्मेशन होता है दोस्तों सर्विस पर यहाँ पर आपका शो करता है, या फिर इस सर्विस को आप अपने पेज पर यूज कर सकते हैं, राइट। तो ये होता है इंजेक्टेबल डेकोरेटर का कंसेप्ट, राइट। मीन्स कि किसी भी प्रोवाइडर को हम अपने कंस्ट्रक्टर के अंदर इंजेक्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों ये, ये भी सर्विस भी और इंजेक्टेबल डिपेंडेंसी इंजेक्शन, ये सारी चीज बहुत बड़ा कंसेप्ट है। एक एक करके आगे हम वीडियो में बताएंगे आपको से आपको तो आपका कंसेप्ट अच्छे से क्लियर होगा। बस यहाँ पर हमने डेकोरेटर के बारे में बताया, राइट। तो दोस्तों आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा इस वीडियो में कि डेकोरेटर क्या होता है, कितने टाइप के डेकोरेटर होते हैं और उसका कैसे यूज करते हैं। ये सारी चीजें आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी आपके माइंड में कोई कंफ्यूजन हो दोस्तों तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें।
कि अगर आप बिल्कुल ही कॉर्पोरेट लेवल का नॉलेज लेना चाहते हैं, देखिए Angular 10 सीखना और Angular 10 में काम करना बहुत आर डिफरेंट थिंग, क्योंकि अगर आप कहीं इंटरव्यू देने जाते हैं तो Angular 10 में केवल Angular 10 का ही कंसेप्ट नहीं पूछा जाएगा, या वहाँ पर आप काम करने जाएंगे तो केवल Angular 10 का नॉलेज रखने से ही आप प्रोजेक्ट नहीं डेवलप करने रहेंगे, क्योंकि इसकी कुछ सपोर्टिंग चीज़ें हैं उसके बारे में भी आपको प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए। जैसे Angular 10 में काम करने के लिए आपको टाइप स्क्रिप्ट आना चाहिए, तो टाइप स्क्रिप्ट आना चाहिए, उसके बाद R X J S library के बारे में नॉलेज होना चाहिए, Angular material Bootstrap Angular में यूज करने आना चाहिए, ए पी आई लिखना, ए पी आई कंज्यूम करने आना चाहिए, प्रोजेक्ट के बारे में नॉलेज होना चाहिए। तो इसलिए मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि अगर आप बिल्कुल ही प्रॉपर तरीके से कॉर्पोरेट लेवल का नॉलेज रखना चाहते हैं, एक बहुत ही बड़े कॉर्पोरेट लेवल कंपनी में काम करना चाहते हैं, तो आप हमारा online class ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि हम online class में Training प्रोवाइड करते हैं एंगुलर से रिलेटेड सारे चीज़ों का, जैसे कि फुल टाइप स्क्रिप्ट बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक, एंगुलर 10, यहाँ तक कि एंगुलर 2 से लेकर 9 तक के भी रिकमेंडेड सारे चेंजेज वो सारे बताए जाएंगे। क्योंकि ऐसा नहीं है कि आपने 10 सीख लिया तो 10 में ही काम मिलेगा किसी कंपनी में, हो सकता है कि 5 में मिल जाए, 6 में मिल जाए, तो इसलिए आपको उनके बारे में भी नॉलेज होना चाहिए। तो इसलिए हम जब ट्रेनिंग देते हैं तो सारे कंसेप्ट आपको बताते हैं। उसके बाद एंगुलर में जो कोड होता है टाइप स्क्रिप्ट में होता है, तो पूरा टाइप स्क्रिप्ट भी आपको हम पढ़ाते हैं अपने online class में। उसके बाद हम R X J S library जो एंगुलर का हर्ट माना जाता है, बहुत लोग कम नहीं पढ़ाते हैं, उसको भी हम अपने ट्रेनिंग में प्रोवाइड कराते हैं। उसके बाद Angular material bootstrap use करना सिखाएंगे एंगुलर के साथ। उसके बाद वेब एपीआई कंज्यूम करना, क्रिएट करना, कोई भी किसी भी लैंग्वेज में डेवलप किया हुआ रेस्ट एपीआई उसको कंज्यूम करना, सारा चीज़ हम आपको बताएंगे। उसके बाद हम प्रोजेक्ट डेवलप करना सिखाएंगे, ठीक है। प्रोजेक्ट ट्रेनिंग में हमने वो प्रोजेक्ट चूज किया जो कि आ, बहुत ही ट्रेंडिंग में, जैसे ई कॉमर्स का एप्लीकेशन जिसमें कि सारे कंसेप्ट यूज हो जाते हैं, यहाँ तक कि payment gateway integration, every concept will be cover in this project training. तो आप बिल्कुल ही अच्छे तरीके से सीखना चाहते हैं तो आप हमारा online class ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर सारा चीज़ एक बार में आपको मिल जाएगा।